सब्सक्राइब कीजिए Education Planet यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन और टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
प्रिय विद्यार्थियों, आपका स्वागत है Education Planet Nohar चैनल पर। और आज हम कक्षा 8 सामाजिक विज्ञान की पुस्तक का पाठ 3, hame sansad kyo chahiye, इस चैप्टर को आज हम पढ़ेंगे। पाठ को हम प्रारंभ करते हैं। भारत एक लोकतांत्रिक देश है और लोगों की सबसे अच्छी अभिव्यक्ति संसद के रूप में मिलती है और संसद में जनता के प्रतिनिधि बैठते हैं और हमारी संसद देश के नागरिकों को निर्णय प्रक्रिया में हिस्सा लेने और सरकार की गलत नीतियों पर अंकुश रखने में मदद देती है। और इसी के आधार पर संसद भारतीय लोकतंत्र का सबसे महत्वपूर्ण प्रतीक और संविधान का केंद्रीय तत्व है। अब लोगों को फैसला क्यों लेना चाहिए, इसकी बात करते हैं हम। देश की आज़ादी में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की विभिन्न पृष्ठभूमि के लोगों ने भाग लिया था। वे स्वतंत्रता, समानता और निर्णय प्रक्रिया में हिस्सेदारी के विचारों से प्रेरित थे और औपनिवेशिक शासन के तहत लोग अंग्रेजी सरकार से भयभीत रहते थे तथा अंग्रेजों के बहुत सारे फैसलों से असहमत थे, लेकिन वो विरोध नहीं कर सकते थे। राष्ट्रवादी खुलेआम अंग्रेजों की आलोचना करते और अपनी मांगों को पेश करने लगे। अठारह सौ पिचासी में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मांग की कि विधायिका में निर्वाचित सदस्य होने चाहिए और बजट पर चर्चा करने तथा प्रश्न पूछने का अधिकार मिलना चाहिए। 1909 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में अंग्रेजों ने राष्ट्रवादियों के दबाव के कारण निर्वाचित प्रतिनिधि की व्यवस्था को मंजूरी दे दी, लेकिन सभी वयस्कों को वोट डालने का अधिकार नहीं था, न ही आम लोग निर्णय प्रक्रिया में भाग ले सकते थे। स्वतंत्र भारत में सभी लोग अपने जीवन को प्रभावित करने वाले फैसलों में भाग लेने का अधिकार दिया था और स्वतंत्रता संघर्ष के सपनों को और आकांक्षाओं ने स्वतंत्र भारत के संविधान में शामिल किया गया और संविधान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के सिद्धांत को अपनाया गया। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अभिप्राय है कि देश के सभी वयस्क नागरिकों को वोट देने का अधिकार है। और आप जानते हैं कि जिसकी उम्र 18 वर्ष हो जाती है तो उसको वयस्क मान लिया जाता है। लोग और उनके प्रतिनिधि, इस टॉपिक की बात करते हैं हम।
लोगों का निर्णय ही लोकतांत्रिक सरकार का गठन करता है, क्योंकि लोग वोट के द्वारा अपने मत को व्यक्त करते हैं और उसके कामकाज के बारे में फैसला दे देता है। लोग संसद के लिए अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं और इन्हीं निर्वाचित प्रतिनिधियों में से एक समूह सरकार बनाता है और जनता द्वारा चुने गए सभी प्रतिनिधियों के इस समूह को ही संसद कहा जाता है। यह सरकार को नियंत्रित करती है और उसका मार्गदर्शन भी करती है। अब देखिए, इसमें एक ये चित्र दिखाई दे रहा है जिसमें ये जो एक मतदान दल है जो दूर दराज के किसी दुर्गम क्षेत्र में चुनाव करवाने के लिए जा रहे हैं और मतदान की जो सामग्री है उसको हाथी पर डालकर वो लेके जा रहे हैं। अब संसद की भूमिका की बात करते हैं। भारतीय संसद लोकतंत्र के सिद्धांतों में भारतीय जनता की आस्था का प्रतीक है और ये सिद्धांत निर्णय प्रक्रिया में जनता की हिस्सेदारी और सहमति पर आधारित शासन है। हमारी संसद के पास महत्वपूर्ण शक्तियां हैं क्योंकि ये जनता का प्रतिनिधित्व करती है। लोकसभा के लिए भी उसी तरह चुनाव जिस तरह राज्य विधानसभा के लिए चुनाव होते हैं, लोकसभा का प्रत्येक पाँच वर्ष में चुनाव करवाया जाता है। देश को बहुत सारे निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है और प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक व्यक्ति को संसद में भेजा जाता है और चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार विभिन्न राजनीतिक दलों के सदस्य होते हैं। कुछ सदस्य नहीं भी होते, उनको निर्दलीय कहते हैं। उम्मीदवार चुने जाने के बाद संसद सदस्य या सांसद को एमपी कहते हैं, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। संसद के प्रमुख काम की बात करते हैं। पहला है राष्ट्रीय सरकार का चुनाव करना। संसद राज्यसभा, लोकसभा व राष्ट्रपति से मिलकर बनी होती है। एक बात का आप एकदम अच्छी तरह से याद रखिए, संसद का अर्थ क्या है? राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, इन तीनों को मिलाकर संसद कहते हैं। यदि कोई राजनीतिक दल सरकार बनाना चाहता है तो उसे निर्वाचित सांसदों में बहुमत प्राप्त होना चाहिए। बहुमत आधे से एक जो ज़्यादा होता है उसको बहुमत कहते हैं। लोकसभा में कुल पाँच सौ तैंतालीस सदस्य और दो मनोनीत सदस्य होते हैं। इसलिए बहुमत हासिल करने के लिए लोकसभा में किसी भी दल के पास कम से कम दो सौ बहत्तर सदस्य होने चाहिए। और संसद में बहुमत प्राप्त करने वाले दल को सत्ता पक्ष और सत्ता पक्ष का विरोध करने वाले सभी राजनीतिक दल विपक्षी दल कहलाते हैं। कार्यपालिका का चुनाव करना लोकसभा का एक महत्वपूर्ण काम होता है और कार्यपालिका ऐसे लोगों का समूह होता है जो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए मिलकर काम करती है, जिसे हम सरकार शब्द का इस्तेमाल करते हैं।
भारत का प्रधानमंत्री लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया होता है और प्रधानमंत्री अपने दल के सांसदों में से मंत्रियों का चुनाव करता है, जो प्रधानमंत्री के साथ मिलकर फैसलों को लागू करते हैं। राज्यसभा में 233 सदस्य निर्वाचित होते हैं और 12 सदस्य राष्ट्रपति की ओर से मनोनीत किए जाते हैं और राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं। राज्यसभा मुख्य रूप से देश के राज्यों की प्रतिनिधि के रूप में काम करती है। किसी भी विधेयक को कानून के रूप में लागू करने के लिए राज्यसभा की मंजूरी भी जरूरी होती है। अब दूसरा काम है संसद का, सरकार को नियंत्रित करना, मार्गदर्शन देना और जानकारी देना। संसद यानी कार्यपालिका सरकार को नियंत्रित करती है। सवालों के माध्यम से सरकार को उसकी कमियों के प्रति आगाह किया जाता है और इस तरह सरकार का भी जनता के प्रतिनिधियों यानी सांसदों के जरिए जनता की राय जानने का अधिकार मिलता है। जब संसद का सत्र चल रहा होता है तो उसमें सबसे पहले प्रश्नकाल होता है और प्रश्नकाल के माध्यम से सांसद सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी हासिल करते हैं और सांसदों के प्रश्नों में से सरकार को महत्वपूर्ण फीडबैक भी मिलता है कि सरकार जो काम कर रही है तो वो जनता में उसका क्या प्रभाव है, ये फीडबैक सांसदों के प्रश्नों के द्वारा सरकार को मिलता है। अब तीसरा काम है संसद का कानून बनाना। कानून बनाना संसद का एक महत्वपूर्ण काम है और इसके बारे में विस्तार से जो आगे अध्याय आएगा उसमें बातचीत होगी। अब संसद में कौन लोग होते हैं इसकी हम बात करें तो संसद में विभिन्न पृष्ठभूमि वाले लोगों की संख्या है। संसद में अनुसूचित जातियों की हिस्सेदारी के लिए 84 सीटों को आरक्षित किया गया है तथा अनुसूचित जनजातियों की हिस्सेदारी के लिए सैंतालीस सीटों को आरक्षित किया गया है। वर्तमान में संसद में महिलाओं की हिस्सेदारी कम है, इसके लिए महिलाओं के लिए भी सीटों के आरक्षण का सुझाव पेश किया गया है। अब हम इसके जो पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हैं उनको हम देखते हैं। देखिए, ये पहला प्रश्न है, राष्ट्रवादी आंदोलन ने इस विचार का समर्थन किया कि सभी वयस्कों को मत देने का अधिकार होना चाहिए। अब इसका उत्तर होगा, सभी वयस्कों को मत देने का मताधिकार दिए जाने के जो कारण है वो इस प्रकार से है। सभी वयस्क जो नागरिक हैं उनके निर्णय प्रक्रिया में उनकी भागीदारी हो जाए।
और दूसरा, लोकतंत्र में नागरिकों को भागीदारी और सहमति को महत्व दिया गया है। और तीसरा है, नागरिकों की भागीदारी और सहमति सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से प्राप्त हो सकती है। अब इसका उत्तर दूसरा एक ये भी हो सकता है। प्रश्न है, राष्ट्रवादी आंदोलन ने इस विचार का समर्थन किया कि सभी वयस्कों को मत देने का अधिकार होना चाहिए। अब इसका उत्तर हम ये भी दे सकते हैं कि हाँ, राष्ट्रवादी आंदोलन ने इस विचार का समर्थन किया कि सभी वयस्कों को मत देने का अधिकार होना चाहिए, क्योंकि औपनिवेशिक शासन के दौरान भारतीय ब्रिटिश सरकार के बहुत से फैसलों से असहमत होते थे, लेकिन भय के कारण उन्हें मानने को मजबूर थे। और राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में देश के सभी वर्गों की भागीदारी ने यह सिद्ध कर दिया कि भारत के लोग देश का शासन चलाने की योग्यता रखते हैं और अपने जीवन को प्रभावित करने वाले फैसलों में भाग लेने की क्षमता भी रखते हैं। अतः स्वतंत्र भारत में जन आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए भारतीय संविधान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था की गई। दूसरा प्रश्न देखते हैं। बंगाल में 2004 में संसदीय क्षेत्रों का नक्शा दिया गया है और इस नक्शे में अपने राज्य के चुनाव क्षेत्रों को पहचानने का प्रयास करें। आपके चुनाव क्षेत्र के सांसद का क्या नाम है और आपके राज्य से संसद में कितने सांसद आते हैं। कुछ निर्वाचन क्षेत्रों को हरे और कुछ को नीले रंग में क्यों दिखाया गया है। अब इसमें आपको कैसे उत्तर लिखना है। हम्म, इसका उत्तर सबसे पहले तो संसदीय चुनाव क्षेत्र का मानचित्र, और सबका संसदीय क्षेत्र अलग-अलग है तो सबके सांसद भी अलग हैं, तो विद्यार्थियों को अपने संसदीय क्षेत्र के सांसद का नाम जानकारी करके उनको बताना है। विद्यार्थी जिस राज्य से हैं तो उस राज्य में संसद के कुल कितने सदस्य हैं ये भी आपको बताना पड़ेगा। आप मान लीजिए राजस्थान से हैं तो उसमें 25 सदस्य होंगे और अगर महाराष्ट्र से हैं तो 48 सदस्य होंगे। हरे रंग के निर्वाचन क्षेत्र अनुसूचित जनजाति, जिसके लिए 47 सांसद को आरक्षित किया गया है, और नीले रंग के निर्वाचन क्षेत्र अनुसूचित जाति, उसके लिए 84 सांसदों के लिए आरक्षित किया गया है। अब इसमें आपको एक दूसरा उत्तर इसका और भी हो सकता है।
जैसे राजस्थान राज्य में संसद के लोकसभा के 25 सांसद जाते हैं और कुछ निर्वाचन क्षेत्रों को हरा दर्शाया गया है। इनकी संख्या फोर्टी वन है, ये क्षेत्र फोर्टी सेवन है सॉरी, और ये क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए हेतु आरक्षित है। और कुछ निर्वाचन क्षेत्रों को नीला दर्शाया गया है जिनकी संख्या 84 है। तो अब इसका देखते हैं प्रश्न नंबर तीन। अध्याय एक में आपने पढ़ा कि भारत में प्रचलित संसदीय शासन व्यवस्था में तीन स्तर होते हैं। इनमें से एक स्तर संसद, केंद्र सरकार, दूसरा स्तर विभिन्न राज्य विधायिकाओं, राज्य सरकारों का होता है। अपने क्षेत्र के विभिन्न प्रतिनिधियों से संबंधित सूचनाओं के आधार पर निम्नलिखित तालिकाओं को भरें। राज्य सरकार, केंद्र सरकार। जैसे हम इसमें राजस्थान की बात करेंगे तो इसकी सूचना इस प्रकार से होगी, कौन सा या राजनीतिक दल अभी सत्ता में है। तो राज्य सरकार में तो कांग्रेस राजस्थान में सत्ता में है, और हम यदि महाराष्ट्र की बात करते हैं तो वहाँ शिवसेना, कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, ऐसे कुल कुल मिला के तीन चार पार्टियाँ वहाँ पर सत्ता में हैं। अगर हम बात करते हैं पंजाब की तो वहाँ कांग्रेस सत्ता में है। तो हम यहाँ पे राजस्थान की एक बार बात करते हुए, तो राजस्थान में राज्य सरकार कांग्रेस की है और केंद्र सरकार भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए की है। इसमें भी भारतीय जनता पार्टी के साथ में कई दल मिले हुए हैं। दूसरा, आपके क्षेत्र से निर्वाचित प्रतिनिधि कौन है? तो राज्य सरकार में आप जिस क्षेत्र से हैं तो उसके जो आपके एमएलए हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, उनका नाम लिखना है। और केंद्र सरकार में जो आपका क्षेत्र जिस संसदीय क्षेत्र में आता है तो वहाँ के एमपी का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का नाम लिखना है। फिर है अभी कौन सा राजनीतिक दल विपक्ष में है? तो राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में है और केंद्र सरकार में कोई भी पार्टी विपक्ष में नहीं है, क्योंकि किसी भी पार्टी को 10% सीट प्राप्त नहीं हुई है। और पिछले चुनाव कब हुए थे? तो राजस्थान में पिछले चुनाव 2018 में हुए थे और केंद्र सरकार के 2019 में हुए थे। अगले चुनाव कब होंगे? तो राजस्थान में अगले चुनाव 2023 में होंगे और केंद्र में 2024 में होंगे। और आपके राज्य से कितनी महिला प्रतिनिधि है? तो राज्य में, राजस्थान में 24 महिलाएँ प्रतिनिधि हैं और राजस्थान से केंद्र में यानी सांसद तीन महिला प्रतिनिधि है।
प्रश्न नंबर चार है, विधायक कौन होता है और उसका चुनाव कैसे किया जाता है? विधायक यानी MLA, member of legislative assembly, विधानसभा के सदस्यों के चुनाव के लिए राज्य को निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र एक प्रतिनिधि वहाँ से निर्वाचित होता है और यह निर्वाचित प्रतिनिधि विधायक कहलाता है। विधायक का चुनाव जनता द्वारा पाँच वर्ष के लिए किया जाता है। विपक्ष किसको कहा जाएगा, उसकी क्या भूमिका है? वे सभी राजनीतिक दल जो सरकार में शामिल नहीं है उसे विपक्ष कहा जाता है। और विपक्ष का कार्य सरकार की कमियों को जनता के सामने लाना होता है तथा सरकार की गलत नीतियों पर अंकुश रखने का कार्य करता है। राज्य विधानसभा व संसद लोकसभा के बीच में क्या फ़र्क है? राज्य विधानसभा चुने हुए विधायकों के समूह से बनती है, जबकि संसद लोकसभा सांसदों के समूह से बनती है। सांसद के पूरे देश से चुनकर आते हैं, संसद के जो एमपी होते हैं, जबकि राज्य विधानसभा के सदस्य उसी विशेष राज्य से चुनकर आते हैं जिस राज्य की विधानसभा होती है। अब हम बात करते हैं इसमें जो पुस्तक के अंदर कुछ प्रश्न है, गतिविधि आधारित प्रश्न। तो इसमें हम एक दो प्रश्नों की बात करते हैं। जैसे पेज नंबर इकतीस पर एक प्रश्न है कि पिछले पन्ने पर दी गई संसद की तस्वीर के जरिए कलाकार क्या कहने का प्रयास कर रहा है। संसद की तस्वीर बनी हुई है तो उसके इसका उत्तर होगा, प्रस्तुत तस्वीर के माध्यम से कलाकार कहना चाहता है कि संसद भारतीयों का, भारतीयों के लिए भारतीयों द्वारा चुना गया शासन है। इसमें लोग आधार स्तंभ के रूप में अपनी भूमिका निभाते हैं। विभिन्न धर्म व जाति होते हुए भी लोगों के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि भारतीय संसद का अंग बनकर इसे संचालित करने में अपना योगदान देते हैं। इसी का प्रश्न नंबर दो है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्यों मिलना चाहिए, इसके पक्ष में एक कारण बताइए। पेज नंबर बत्तीस का एक प्रश्न है। इसका उत्तर होगा, प्रत्येक देशवासी को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार प्राप्त होना चाहिए ताकि प्रत्येक वयस्क को बिना किसी के भेदभाव के मत देने का अधिकार प्राप्त हो सके। प्रश्न नंबर तीन इसी बत्तीस नंबर पेज पर है, क्लास मॉनिटर का चुनाव शिक्षक द्वारा किया जाता है या विद्यार्थियों द्वारा, आपकी राय में इस बात से कोई फर्क पड़ता है या नहीं, चर्चा कीजिए। इसका उत्तर होगा हाँ, इस बात से फर्क पड़ता है। मॉनिटर का चुनाव शिक्षक या विद्यार्थी दोनों ही कर सकते हैं, किंतु यदि मॉनिटर कक्षा के विद्यार्थियों की सहमति से बनाया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है।
तो ये कुछ मुख्य मुख्य प्रश्न की हमने चर्चा की थी। तो बड़ा ही रुचिकर पाठ है, थोड़ा सा ध्यान से आप इसको पढ़ेंगे तो और अच्छी तरह से आपके पाठ समझ में आ जाएगा। और फिर भी कुछ बात समझ में नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी समस्या, अपना प्रश्न आप लिखिए और मुझसे पूछिए। मैं हमेशा के लिए आपका प्रश्न का उत्तर देने के लिए तैयार रहूँगा। धन्यवाद बहुत बहुत आपका।